जब इस देश को आजादी मिल रही थी, इस देश के साथ बहुत बड़ा धोखा हुआ है और इस देश के साथ बहुत बड़ी गद्दारी हुई। जो बेसिक सवाल हमको उठाने चाहिए थे, मेरे पुरखों ने शायद नहीं उठाए। और क्यों नहीं उठाए, उसके बारे में हमको विश्लेषण कर लेना चाहिए। जो लोग इस देश की सत्ता की तरफ लपलपाती जीभ लेकर खड़े हुए थे, वो लोग कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू। कौन थे पंडित जवाहरलाल? हिंदुस्तान का सबसे अय्याश व्यक्ति, जिसको इस देश का पहला प्रधानमंत्री बनने का गौरव मिला, वो मेरे लिए दुर्भाग्य था। और वो आदमी इस हद तक अय्याश था कि एक औरत दो और उससे जो चाहो करवा लो। लॉर्ड माउंटबेटन ने अपनी बीवी का इस्तेमाल पंडित नेहरू के लिए किया। और यह बात अब एक ओपन सीक्रेट है। दसियों किताबें आपको मिल जाएंगी जिनको आप पढ़ें तो आपको पता चल जाएगा कि पंडित नेहरू किस किस्म का व्यक्ति था।
इस वीडियो को देखकर आप लोगों के मन में बहुत सारे सवाल उठ रहे होंगे। हम लोग ये भी सवाल उठ रहा होगा कि हमने आप लोगों को ये वीडियो दिखाया क्यों, जो कि पाकिस्तान भारत का कभी दुश्मन था ही नहीं, वह दुश्मन क्यों बना? केवल पंडित जवाहरलाल नेहरू की वजह से, क्योंकि जो ये राजनीतिक नेता थे इन्हीं की वजह से भारत पाकिस्तान बंटवारा हुआ। यदि भारत पाकिस्तान बंटवारा नहीं होता क्या लाखों लोगों की जान जाती? नहीं जाती। भारत पाकिस्तान के बीच आज तक करीब 20 से 25 लाख सैनिक, बस 20 से 25 लाख जनता मारी गई है। तो क्या इसका श्रेय हम किसे देंगे? भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू को देंगे। इसी इसी बात से हम आप लोगों के सामने भारत पाकिस्तान जो 1965 का युद्ध था उसके बारे में तथा 1971 का युद्ध था तथा भारत पाकिस्तान के हमले में आज तक जितने भी लोग मारे गए हैं उनका वर्णन आगे करेंगे। तो इसी के साथ वीडियो को स्किप ना करते हुए आगे अंत तक देखिए और चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट जरूर करें। तथा भारत पाकिस्तान जो 1965 का युद्ध था इस तथा जो 1971 का युद्ध था, इन दोनों युद्धों में भारत की विजय हुई लेकिन पाकिस्तान की हार हुई। जो कि पाकिस्तान कभी भारत का मित्र, अखंड भारत का हिस्सा था, वो पाकिस्तान भारत का दुश्मन कैसे बन गया? भारत का दुश्मन था ही नहीं वो, भारत का दुश्मन आज भी नहीं है वो। उससे जो कई दूसरे देश हैं, कई शक्तिशाली देश हैं जैसे चीन वगैरह, वो आज उसको हथियार देकर उससे भारत पर आक्रमण कराते हैं, क्योंकि भारत एक सुपर पावर बन सकता है कुछ दिनों में। उन्नीस सौ पचास कहा जाता है 2050 तक भारत एक सुपर पावर बनकर उभर के रहेगा, क्योंकि भारत के पास इतनी अमूल शक्तियाँ, अमूल धरोहरें हैं, भारत के पास इतने शक्तिशाली सैनिक हैं जिनकी वजह से भारत पूरी दुनिया पर राज कर सकता है सन उन्नीस सौ दो हज़ार सत दो हज़ार पचास, दो हज़ार सत्तर तक। इसी के साथ हम वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। जो 1965 का युद्ध था इसमें भारत पाकिस्तान की काफ़ी क्षति हुई। इनमें भारत की तरफ से जो सैनिकों की संख्या संख्या थी वो करीब सात लाख के करीब थी। जो अमेरिका की अमेरिका के सैनिकों की संख्या थी वो ढाई लाख के करीब थी।
और जो इसमें सैनिक मारे गए थे वो पा, पाकिस्तान के सब तीन हज़ार आठ सौ सैनिक मारे गए थे, भारत की तीन सौ सैनिक मारे गए थे। इस युद्ध में हमने कई लेफ्टिनेंट, कई जनरल खोए थे तथा जो उन्नीस सौ इकहत्तर का युद्ध था, इस इकहत्तर के युद्ध में बांग्लादेश एक नई शक्ति के रूप में, जो बांग्लादेश भारत पूर्वी हिस्सा कहा जाता था पाकिस्तान का, वो बांग्लादेश एक नए देश के रूप में हमने बांग्लादेश को नए देश के रूप में बना दिया, नए देश के रूप में उभर कर आया बांग्लादेश। तथा इसका जो श्रेय देंगे वो भारत पाकिस्तान उन्नीस सौ इकहत्तर के युद्ध को देंगे। तथा जो भारत पाकिस्तान उन्नीस सौ इकहत्तर का युद्ध था, इतना घमासान युद्ध था, क्योंकि जो इस उन्नीस सौ इकहत्तर के युद्ध में थे वो पाकिस्तान का साथ देने वाले देश थे। उन देशों में जो कि सुपर पावर देश है इस समय का, अमेरिका भी शामिल था, टर्की भी शामिल था और चाइना भी शामिल था, ये ईरान भी शामिल था। ये सभी देश पाकिस्तान का साथ दे रहे थे। उस समय भारत के पास कोई नहीं था। अमेरिका ने अपनी सशस्त्र सेना बल के साथ भारत पर आक्रमण कर दिया था और अपने हवाई जहाज़ों के साथ में भारत पर पनडुब्बियाँ भारत पर छोड़ दी थी अरब सागर पर भारत पर आक्रमण करने के लिए। लेकिन भारत का उसी समय साथ देने के लिए, भारत का साथ देने के लिए जो सामने आए उस देश का नाम था रसिया। रसिया कहा जाता है, यदि रसिया उस समय साथ नहीं देता शायद भारत नहीं होता, या भारत गुलाम होता, या भारत इस मैप में पाकिस्तान के नाम से जाना जाता है। तो भारत तो उस समय जो रसिया ने किया वो शायद ही कोई देश कर सकता था, क्योंकि अमेरिका को टक्कर देनी बात अलग थी। तो रसिया ने अपनी पनडुब्बियों को हिंद महासागर में उतार दिया और हिंद महासागर में जिस समय रसिया ने समुद्र में ऊपर आने का आदेश दिया तो उस उन पनडुब्बियों को देखकर अमेरिकी सैनिक, टर्की सैनिक सभी पीछे हट गए और और भारत के सामने और भारत की इस युद्ध में भी विजय हुई। इस जो विजय का श्रेय है वो हम रसिया को देंगे, क्योंकि रसिया साथ नहीं देता शायद ही हम विजय प्राप्त करते। इस युद्ध में जो भारत के सैनिक हैं उसमें करीब साढ़े चार हज़ार सैनिक तक भारत के सैनिक मारे गए थे और अमेरिका के जो सैनिक थे, पाकिस्तान के जो सैनिक थे, उसमें आठ हज़ार तक सैनिक पाकिस्तान के मारे गए थे। यह युद्ध बहुत ही भयानक युद्ध था। इसमें भारी क्षति हुई, कई पनडुब्बियाँ कई पनडुब्बियों ध्वस्त हो गईं।
कई बटालियन के कई कमांडर मारे गए, कई लेफ्टिनेंट मारे गए। इस लड़ाई में भारत पाकिस्तान की लड़ाई में जो भारत ने अपने जवान खोए थे उन्नीस सौ इकहत्तर में, वो गोरखा बटालियन के चार अफसर, तीन जे सी ओ, एक सौ तेईस जवान मारे गए थे गोरखा बटालियन के। और जो आठ हज़ार सैनिक मारे गए थे तथा पच्चीस सौ सैनिक घायल हुए थे, तीन सौ सैनिक तथा बारह सौ सैनिक घायल हुए थे। आंका जाता है पाकिस्तान के इसमें भारी क्षति हुई थी। अब वो बात करेंगे जो भारत में अब तक आतंकी हमले हुए हैं। इन हमलों का श्रेय भी हम भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू को देंगे। भारत की में जो अब तक हमले हुए हैं उनमें जो प्रमुख हमले हैं उनकी बात करेंगे। जम्मू कश्मीर में जो उड़ी सेक्टर पर जो भीषण कैंप पर आतंकी हमले हुए थे उसमें बीस शहीद, बीस जवान शहीद हुए थे। इसी के बाद में हम मुंबई सीरियल ब्लास्ट की बात करेंगे। उन्नीस सौ तिरपन में जो हुआ इसमें सात सौ तेरह लोग घायल हुए थे, जिसमें दो सौ सत्तावन लोगों की मौत हुई थी। और ये जंग कारगिल ट्रास सेक्टर में करीब तीस हज़ार सैनिक मौजूद थे। उस समय जब तीन सौ जो कारगिल अटैक हुआ था दो हज़ार में, उस समय जो कारगिल में जो सैनिक छिपे हुए थे उनकी संख्या थी तीन हज़ार। इस युद्ध में पाकिस्तान के तीन सौ सत्तावन सैनिक मारे गए और भारतीय सेना के पाँच सौ सत्ताईस जवान शहीद हुए थे तथा तीन तेरह सौ तिरसठ जवान घायल हुए थे। इस युद्ध में भारत की ज़्यादा क्षति इस वजह से हुई क्योंकि जो पाकिस्तान के सैनिक थे वे ऊपरी इलाकों में थे और भारत के सैनिक निचले इलाकों में थे। तथा गुरदास हमला, जिसमें भारत ने तीन लड़ाइयाँ लड़ी थी, ये ग्यारह घंटे तक लड़ाई चली थी। तीन आतंकी मारे, इसमें तीन आतंकी मारे गए थे तथा इसमें चार जवान भारत ने खोए थे। और जो उन्नीस सौ पंद्रह, दो हज़ार पंद्रह का अनंतनाग हमला हुआ, इसमें छः जवान शहीद हुए। दो हज़ार सोलह का पंपोहा सीआरपीएफ पर जो काफिले पर आतंकी हमले हुए, इसमें आठ जवान शहीद हुए। दो हज़ार सोलह में बीस जवान शहीद हुए आतंकी हमले में उरी सेक्टर में। और जो दो हज़ार एक में लश्कर आतंकी हमले हुए, इसमें पाँच आतंकी मारे गए तथा जो संसद भवन में सौ राजनेता मौजूद थे, इसमें सौ छः पुलिसकर्मी, तीन सांसद तीन सांसद कर्मी जो थे वो मारे गए थे। जो चौदह जनवरी दो हज़ार दो को कालीचौक जम्मू कश्मीर में जो हमला हुआ था, इक्कीस जवान शहीद हुए, इससे छत्तीस लोगों की मौत हुई थी। अक्षरधाम हमला हुआ था दो हज़ार दो में, इसमें जैश मोहम्मद के दो आतंकी मुर्तज़ा हाफिज यासिद तथा अरशद अली मोहम्मद फारूक मारे गए थे। इसमें इकतीस लोग मारे गए, अस्सी घायल हुए थे। दो हज़ार दो तीन में जम्मू कश्मीर में अखनूर में हमला हुआ था, इसमें आठ सुरक्षाकर्मी मारे गए थे। दिल्ली सीरियल बम ब्लास्ट, जो दिल्ली सीरियल बम ब्लास्ट हुआ था, इसमें दिवाली के दिन हुआ था, इसमें तीन बम धमाके किए गए थे। पहले दो आतंकी मारे गए थे। इसमें सरोजनी नगर में पहाड़गंज जैसे बड़े बड़े इलाकों में इसमें तिरसठ लोग मारे गए तथा 210 लोग घायल हुए। और जो मुंबई ट्रेन धमाका हुआ, इसमें तेरह ग्यारह जुलाई 2006 को मुंबई लोकल ट्रेन में जो सात बम विस्फोट किए गए थे, इसमें 210 लोग मारे गए थे 715 घायल हुए थे। मालेगांव हमला 2006 में, जिसमें 32 लोगों की मौत हुई थी, सात सुरक्षाकर्मी शहीद हुए थे। भारत पाकिस्तान के बीच समझौता में एक्सप्रेस में 2007 में छाछठ यात्री मारे गए थे। आतंकवाद आंध्र प्रदेश में जो 2007 में हमला हुआ, इसमें 35 लोग मारे गए थे। तो हैदराबाद में जो 2007 में मक्का मस्जिद पर हमले हुए, तेरह लोग मारे गए थे। जो उत्तर प्रदेश में तेरह उत्तर प्रदेश में एक जनवरी 2008 को रामपुर केंद्रीय रिजर्व पुलिस कैंप में आठ लोग मारे गए थे। जयपुर विस्फोट में गुलाबी नगर जयपुर में 2008 में 15 मिनट के अंदर नौ बम धमाके हुए, जिसमें तिरसठ लोग मारे मारे गए थे और दो दो सौ दस लोग घायल हुए थे। दो सौ दस लोग घायल हुए थे। जो अहमदा अहमदाबाद छब्बीस जुलाई 2008 को दो घंटे के भीतर बीस बम विस्फोट हुए थे, अस्सी पचास से अधिक लोग मारे गए थे, अस्सी लोग करीब मारे गए थे इसमें। सूरत दौरान बड़ोदरा में इस ये बम विस्फोट हुए थे। अहमदाबाद सूरत बीस बम विस्फोट जो हुए थे। इम्फाल 2008 मणिपुर कमांडो पुलिस अफसर पर जो हमले हुए थे, इसमें सत्रह लोगों की मौत हुई। असम धमाके गुवाहाटी में तेरह अक्टूबर 2008 को ये हमले हुए, अठारह धमाके बम धमाके हुए। इसके द्वारा उन्नीस सौ अठारह इक्यासी लोग मारे गए थे तथा चार सौ चार सौ सत्तर लोग घायल हुए थे। जो छब्बीस ग्यारह अटैक मुंबई आतंकी हमला, छब्बीस ग्यारह जो हमला हुआ था छब्बीस नवंबर 2008 को पाकिस्तानी की आठ आत्मघाती हमले हुए थे। इसमें करीब एक सौ अस्सी लोग मारे गए, तीन सौ लोग घायल हुए थे। छब्बीस ग्यारह अटैक बहुत ही कई एग्जामों में पूछा गया है। छब्बीस ग्यारह अटैक कब हुआ था, तो इसे आप याद रख लीजिएगा, 2008 में हुआ था। जो पुणे जर्मनी बेकारी हमला हुआ 2010 में, बंगलोर हमला हुआ 2010 में, 15 लोगों की मौत हुई थी। अनंतनाग हमला हुआ, आतंकवादी हमले इसमें 2013 में पाँच लोग मारे गए थे, 2008 लोग मारे गए थे, 2013 में 10 लोग सुरक्षाकर्मी मारे गए थे। इसमें हमने एक कर्नल विक्रमजीत सिंह को खोया था तथा तीन आतंकी भी मार गिराए गए थे। 2015 में जो उड़ी सेक्टर पर हमले, उड़ी में बहुत सारे हमले हुए, उड़ी सेक्टर में सात सैनिक मारे गए थे। पठानकोट हमला 2015 में जिसमें सात जवान शहीद हुए थे। गुरदासपुर हमला जिसमें दो हज़ार दो हज़ार पंद्रह में हुआ, इसमें 10 से 20 किलोमीटर दूर पंजाब की गुरसाद में हुआ, इसमें चार जवान शहीद हुए थे। एक एसपी एक एसपी समेत बलजीत सिंह की भी मौत हुई थी। इसमें ग्यारह घंटे गोली चली थी, तीन आतंकी मार गिराए गए थे। 2015 में आतंक अनंतनाग हमला हुआ जिसमें छः जवान शहीद हुए।
तथा जो जो 2019 में बालाकोट एयर स्ट्राइक करीब 300 लोग भारत ने मारे थे पाकिस्तान के। कहा जाता है भारत ने पाकिस्तान पर घुसकर 300 लोगों को मारा था। तब भारत, उन्होंने जब सोए हुए 2016 में जब भारत के विश्राम करते हुए कई लोगों पर उन्होंने बमबारी की थी, तब भारत के उन्होंने लोगों को मारा था। तो तब भारत ने उसी को संज्ञान में लेते हुए 2019 में बालाकोट एयर स्ट्राइक की। बालाकोट एयर स्ट्राइक में कहा जाता है 300 से करीब लोग मारे गए थे। अब हम बात करेंगे जो भारत पाक जो भारत पाकिस्तान बंटवारी इस त्रासदी में कितने लोग मारे गए थे। कहा जाता है कि इसमें करीब 15 लाख लोग मारे गए थे, क्योंकि जो भारत पाकिस्तान बंटवारा हुआ इसमें कई लोगों का घर पाकिस्तान में पड़ रहा था, जो खेत थे वो हिंदुस्तान में पड़ रहे थे। कई लोग पाकिस्तान में नहीं रहना चाह रहे थे, कई लोग भारत में रहना चाह रहे थे। तो भारत पाकिस्तान इस बंटवारे से बड़ी विभीषिका उत्पन्न हुई। इस बंटवारे से अठारहवीं सदी में इतनी भयानक विभीषिका, करीब 10 से 15 लाख लोग मारे गए थे। इसमें बहत्तर लाख हिंदू सिख पाकिस्तान छोड़कर भारत आए थे। बहत्तर लाख, सबसे ज़्यादा आना जाना अठहत्तर परसेंट पंजाब से हुआ था। इसमें इतनी विभीषिका थी कि जो भारत पाकिस्तान के लोग थे उन्होंने अपना जो खाने का सामान था वो बांधा और निकल पड़े थे। कई लोगों की रास्तों में मौत हो गई। रेस्ट और समय कौन सा था? समय था जून, अप्रैल जून का समय, भीषण गर्मी का सीजन था। रेगिस्तान से होते हुए लोगों की मौत होती चली आ रही, पानी नहीं मिल रहा है। बड़ी भयानक विभीषिका, जिसने देखा होगा उसका वर्णन शायद ही कहीं पर मिलता है। इतनी भयानक विभीषिका, 10 से 15 लाख लोग ऐसे मारे जा रहे थे। उसी समय एक अमेरिकी लेखक का भारत में आगमन होता है, उसने अपनी किताब में लिखा हुआ है, इस इस दौरान करीब एक अरब पैंतालीस करोड़ शरणार्थी बार बार घर इधर से उधर घर बदला था। और चौदह चौदह अगस्त को पाकिस्तान को आज़ाद कर दिया गया और पाकिस्तान चौदह अगस्त को अपना स्वतंत्रता दिवस मनाता है, भारत पंद्रह अगस्त को मनाता है। विभाजन में तीन साल 1950 तक उत्तर प्रदेश के चार हज़ार मुसलमान हर रोज़ पाकिस्तान जाने वाली ट्रेन में बैठकर जाते रहे। दो हज़ार पचास, उन्नीस सौ पचास तक जाते रहे। तेरह लाख लोग मारे जाते, मारे गए हैं कहा जाता है। इसमें करीब पंद्रह लाख तक लोग मारे गए थे। बारह लाख शरणार्थी भारत आए थे तथा डेढ़ लाख, डेढ़ करोड़ विस्थापित हुए थे। मतलब कि कुछ इधर जा रहे हैं, कुछ उधर जा रहे हैं। इसमें इतनी भयानक विभीषिका हुई थी क्योंकि मौसम कौन सा था, कई लोग पैदल चल दिए थे, अपने गाड़ी गाड़ी, घोड़ा, बैल पर बैठकर इतनी भीषण विभीषिका जिस समय पंद्रह से बीस लाख लोग मारे जाते हैं तो आप स्मरण कर सकते हैं, सोच सकते हैं पंद्रह से बीस लाख लोग मारे जाते हैं तो क्या स्थिति होगी, सड़कों की क्या स्थिति होगी, खेतों की क्या स्थिति होगी, उस वातावरण की। इसी के साथ वीडियो को ज़्यादा लेंदी ना करते हुए आप लोगों को वीडियो जैसा भी लगा हो कमेंट में ज़रूर बताएँ तथा चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर करें। जी हाँ।